वेलो फ्रेंज स्वागत है सुमन किचन में आपका फ्रेंज आज मैं बनाने जा रही हूँ करेले का सुखे समची तो चलिए बताती हूँ इसे कैसे बनाएंगे हम और इसे बनाना बहुत ही असान है तो चलिए बनाना इस्टार्ट करते हैं सबसे पहले हमने 500 ग्राम करेले को तो थोकर कि और इस तरीके के पीसेज में कट कर लिया है और इसमें मैं डाल दूँगी वन टेवल स्पून नमक और इसे अच्छा से मिक्स कर लूँगे इसके अंदर बढ़िया से मिक्स करने के बाद मैं इसे 30 मिनट के लिए रख दूँगी आप कड़वा बिल्कुल नहीं पसंद करते हैं करेला तो इसे एक घंटे के लिए रख सकते हैं बट मैंने 30 मिनट के लिए रखा हुआ है अब 30 मिनट पाद मैं इस तरीके से इसका पानी निचोड़ लोंगी हाथों से प्रेस करते हुए तो यह नमक से जितना इसमी का कड़वाहट होता है करेले का वो सब निकल जाता है और उस पानी को हम इस तरीके से निचोड़ते हुए निकाल लेंगे तो इस सब कड़वाहट निकल जाएगा और उसके पास हम करेले को बनाएंगे यदि थोड़ा से कड़वा खाना चाहते हैं करेला तो आप कम टाइम तक नमक लगा के रखिए इसे 15-10 दो रखी हो अब गएर सॉन करके हमने कड़ा ही रख गके में वैल करप किया है और इसमें हम करेले को डिप धिड। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हमें फ्राइं आ लिए को तो वैसा वैल अमने गरम कर लिया है और आप Supasya को अर। हम फ्राई करेंगे और यह अब फ्राई होने में है तो आप देख सकते हैं थोड़े देर और फ्राई करूंगे इसे तो आप देख सकते हैं बिल्कुल करारी हो चुकी है अब इसे मैं निकाल लूँगी प्लेट में और आपके पास यदि करेले और हैं तो उसे भी इस तरीके से फ्राइ कर सकते हैं और मैं इसे निकालने की पाद इसमें प्याज फ्राइ करूँगी तो आप देख सकते हैं इस तरीके से हम सारे करेले को निकाल लेंगी और पचे हुए इसी तेल के अंदर मैं प्याज को फ्राइ करूँगी तो हमने मिडियम साइज की चार प्याज बारिक कट कर लिया हैं इस तरीचे में хват शौर फ्रींज ऐसे भी मैं फ्राई करूंगी वैल में और फ्रेंच उनसेव को हमें बिल्कुल ब्राउन नहीं फ्राई करना मिल DR gray & G प्याज को नहीं फ्राइ करेंगे तो इस तरीके से हमें लाइट golden brown हमने कर लिया है आप देख सकते हैं इसका color. इस तरीके के color होने तक हमें इसी भुन है तो आप देख सकते हैं light brown हो चुका है तो अब मैं प्याज को भी निकाल लोंगे इस तरीके से थोड़ा रोपके हम निकालेंगे ताकि इसका जितना भी वैल है प्याज के अंदर वो निकल जाए तो आप देख सकते हैं अब हमने इसे प्याज को भी इस तरीके से निकाल लेना है जैसे करेले को हमने निकाला है आप देख सकते हैं हमने मसाले भूनेंगे तो इसमें मैं डाल रही हूँ वन्थ टेवल स्पून मेथी वन्थ टेवल स्पून जीरा और वन्थ फॉर्थ इसमें डालूंगी सौंफ और वन्थ फॉर्थ मैं डालूंगी कलॉंजी चारू चीजों को मैं फ्राई होने दूंगी तो आप देख सकते हैं इस तरीके से चलाते हुए हम फ्राई कर लेंगे अब इसे फ्राई होने के बाद मैं इसके अंदर डालूंगी दो चमच लेशन का पेस्ट आप देख सकते हैं इस तरीके से और इसे में तोड़ा सा भून लोंगी आधी मिंट के लिए इस तरीके से हम चलाते हुए से फ्राई कर लेंगे तो यह लेसन फ्राई हो चुका है अब इसके अंदर में डालूंगी टमाटर पेवरी आप चाहें तो टमाटर ऐसे बारी कट करके भी डाल सकते हैं वर इसका पेष्ट सबसे बढ़िया होता है तो मैं इ इसमें कुछ मसाले एड करूंगी तो हमने भून लिया है अब इसके अंदर में एड करूंगे मसाले तो यह जीरा पाउडर हाफ टेवल स्पून वन फोर टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून मेर्च है, मेर्च अपने टेस्ट के हिसाब से डाले, थोड़ा सा इसमें गरम मसाले एड़ कर दूँगी, और इसे भी भून लेंगे हम, एक से देर मिनट तक, थोड़ा सा वैल से फ्रेट होने लग गया है, कीके है, प्याज और को इसमें हमआड करके और इसे चलाते हुई पाएंगे, मसालों के साथ, तो आप कैसी हम से चलाते हुई पकाएंगे, तो आप कैसी तरीके से म मसाले में नहीban मार्ण के का है, और बिकाषन कशिए में दूदाएंग दूदा, और Prof तो इस तरीके से आप एक बार जरूर बनाएगा यह बहुत ही टेश्टी बनता है और हेल्थ के लिए भी करेला बहुत अच्छा होता है तो लास्ट में मैं इसमें एड करूंगी नमक और आप देख सकते हैं चलाते हुए मैंने तो से तीन मिनट तक पकाने के पात इसमें नमक एड कीया है और यहां पे मैं अड कर रही ह हूँ नीबौ का जूस एक नीबौ हमने लिया है यहां पे आप आम चुड़ पाउडर भी एड कर सकते है चैहिए आपके पास कच्ची आम है तो मसालों के सांथ ही कच्चे आम का पेस्ट भी इसमें डाल सकते है लेकिन मैं यहां पे नीबू डाल रही हूं और आप देख सकते हैं इसमें वैल बिल्कुल सेफरेट हो चुका है तो यह सब बिल्कुल बनके रेडी है और आप इसे जब तक पकाएं जब तक वैल छोड़ने ना लग जाएं तो मैंने दो से तीन मिनट तक इसे मसालों के साथ पका लिया है और आप देख सकते हैं बिल्कुल सेफरेट हो चुका है तो यह रेडी है सर्व करने के लिए और आप मैं इसे सर्व कर लेती हूं आप देख सकते हैं बिल्कुल बनके रेडी हो गया है और बहुत ही टेश्टी बनता है और इसे आप पूरी या पराटी या रोटी किसी भी क्योंकि इसमें बिल्कुल भी करवाहट नहीं है बिल्कुल करेले का जो करवापन होता है वो निकल चुका है तो आप इसे जरूर पनाई और हमें जरूर पता है रेसिपी कैसी लगी थैंक यू